Hello students of class twelfth जैसे कि बेटा हम चैप्टर नंबर फोर कर रहे थे, जिसका नाम है determinant. आज मैं, मैंने आपको सिंपल इस determinant को एक्सपेंड करना सिखाया था। भी सिंपल कैसे एक्सपेंड करते हैं। आज बेटा हम इस determinant को एक्सपेंड करने का एक सेकंड वे सीखेंगे, जिसका नाम है सार्स रूल बेटा। अब सार्स रूल में आपने करना क्या है, मैं पेंसिल उठाती हूँ उससे आपको समझाती हूँ बेटा। सार्स रूल में आपने इस कॉलम को पहले नीचे लिखना है, फिर बेटा सेकंड कॉलम को यहाँ पे लिखना है, फिर थर्ड कॉलम को बेटा आपने यहाँ पे लिखना है, फिर आपने फर्स्ट और सेकंड कॉलम को रिपीट करना है। जैसे मैं बोलूँ फर्स्ट और सेकंड कॉलम को क्या करना है, रिपीट करना है। उसके बाद बेटा, उसके बाद यहाँ से इस तरह, इस तरीके से आना है कि बीच में एक एलिमेंट रह जाए, ठीक है, तीसरे के आप आके वो खत्म हो जाए। यहाँ से चलना है, इस तरीके से छोड़ना है कि बीच में एलिमेंट आ जाए और यहाँ पे रुक जाए। यहाँ से चलना है, बीच में एक एलिमेंट रह जाए और इस तरीके से चल जाए बेटा, ठीक है। इस तरीके से आप ऐसे ही नीचे से करना है, नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ते जाना, बीच में एक एलिमेंट रहना चाहिए और ऊपर की तरफ बेटा नीचे से बढ़ते रहना है, बीच में एक एलिमेंट रहना चाहिए और ऊपर की तरफ बेटा, ठीक है। समझ में आई बात मैंने क्या बोला? आपका ये वाला एलिमेंट और ये वाला एलिमेंट खाली पड़े रह जाएँगे, इनको आपने कुछ नहीं करना। अब आपने determinant की वैल्यू निकालनी कैसे है बेटा? Determinant की वैल्यू निकलेगी, आपने ऊपर से नीचे की तरफ जाना है मल्टीप्लाई करते हुए, three multiply six multiply three ये करा, फिर बीच में आपने प्लस डालना है, ये बड़ा ब्रैकेट तो डालना ही डालना है, इन तीनों को मल्टीप्लाई करके बीच में प्लस डालना है, फिर इन तीनों को मल्टीप्लाई करा, माइनस फाइव वन और वन को, फिर बीच में प्लस डाला, फिर इसको मल्टीप्लाई करा फोर सेवन और टू को। समझ में आई बात? उसके बाद ये बड़ा ब्रैकेट डाल के बीच में यहाँ पे आपने माइनस डालना है, क्या डालना है बीच में, माइनस डालना है। अब बड़ा ब्रैकेट फिर से डालना है, one multiply six multiply four करा, फिर बीच में प्लस डाला, two multiply one multiply three करा, फिर बीच में प्लस डाला, three multiply seven multiply minus five करा, ठीक है। अब ये करने के बाद आपने इसको करना है सोल्व। ये देखो सिक्स थ्री का एटीन, थ्री का फिफ्टी फोर, यहाँ पे आ जाएगा बेटा, क्योंकि यहाँ पे प्लस के नहीं है बेटा, माइनस के फाइव है ना, तो ये मेरी गलती है, यहाँ पे माइनस के फाइव। अब यहाँ के बेटा आपके आ जाएगा फिफ्टी सिक्स, करके देख लेना सारा सही आएगा, twenty four minus sorry plus के six minus one hundred five बेटा, ये आपका आ जाएगा one hundred five plus seventy five is equal to one eighty. समझ में आया बात? इस तरीके से बेटा सार्स रूल अप्लाई करते हैं। मैं एक और आपका क्वेश्चन लेती हूँ, उसको सार्स रूल से अप्लाई करेंगे बेटा।
ठीक है? इस तरीके से आप थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स बेटा निकाल सकते हो। मान लो मैंने एक मैट्रिक्स लिया, ये रहा मैंने वन सॉरी ये बेटा मैंने one minus one four two three one, यहाँ पे बेटा माइनस नहीं है, और, और ये देखो फोर ज़ीरो ज़ीरो। अब मैंने इस मैट्रिक्स को इसी तरीके से उतारना है जैसे मैंने आपको बोला है, ठीक है। अब देखो मैं उतार रही हूँ, ठीक है। ये देखो सबसे पहले यहाँ पे वन माइनस वन और फोर, फ़र्स्ट रो, फिर second row two three one, फिर third row four zero zero, ठीक है। फिर first row repeat, sorry first column, बेटा मैं गलती से ना रो को कॉलम और कॉलम को रो बोल रही हूँ, गड़बड़ है मेरी बेटा। ये फ़र्स्ट कॉलम, पहले फ़र्स्ट कॉलम, फिर सेकंड कॉलम, फिर थर्ड कॉलम, फिर फ़र्स्ट कॉलम, फिर सेकंड कॉलम। अब यहाँ से यहाँ की तरफ़ आना है, ये बेटा इसको ऐसे छोड़ना है, यहाँ से यहाँ की तरफ़ जाना है, यहाँ से यहाँ की तरफ़ जाना है, ठीक है। फिर यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ जाना है, यहाँ से यहाँ जाना है, ठीक है बेटा। फिर आपने the value of determinant, फिर आपने वैल्यू निकालनी है determinant की, जैसे मैंने आपको सिखाई है, ठीक है। One multiply three multiply zero, समझ में आई बात। फिर बीच में plus two multiply zero multiply four, two multiply zero multiply four, फिर बीच में plus four multiply minus one multiply one, four multiply minus one multiply one, ठीक है। उतारने के तो मैं सीधा भी उतार सकती हूँ, लेकिन मैं चाहती हूँ आपको प्रॉपर समझ आए। Four multiply three multiply four, ठीक है, four multiply three multiply four, फिर प्लस डाला one multiply zero multiply one, one multiply zero multiply one, फिर बीच में plus zero multiply minus one multiply two, ठीक है। अब मैंने इसको सॉल्व करा, ज़ीरो आ गया। अब यहाँ पे सॉल्व करा, ये ज़ीरो आ गया। फिर यहाँ पे मैंने सॉल्व करा बेटा, ये आपका है, मतलब एक मिनट बेटा थोड़ी दिक्कत है, फोर, फोर माइनस वन, ये आ, आपका आ गया माइनस के फोर, ठीक है। फिर ब्रैकेट डाला, फोर फोर का सिक्सटीन, फोर्टी एट, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ज़ीरो आ गया, क्योंकि ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस के फोर, यहाँ पे माइनस के फोर्टी एट, छः माइनस के फिफ्टी टू, समझ में आई बात। इस तरीके से आप determinant की वैल्यू निकाल सकते हो। मैं आपको दो तीन क्वेश्चन देती हूँ, आपने इनको ना दूसरे वाला मेथड भी लगाना है जो मैंने आपको बोला है, और सार्स रूल भी लगाना है, ठीक है। दोनों मेथड के लगाना है, यानी कि वैल्यूएट करना है आपने बाय टू मेथड्स, यानी कि दोनों मेथड से इसकी वैल्यू आप निकाल के बताओगे मुझे। पहला मेथड है zero two four two three five zero four six, और दूसरे वाला है आपका two three four four six eight seven nine eleven, और तीसरा है आपका matrix five three eight two zero one one two three.
ठीक है, एक मैं और दे रही हूँ आपको, two one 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 two one one two two. इसमें आप पता क्या करोगे, four A is equal sixty four modulus A निकालना है आपने। इसमें आपने क्या करना है, determinant निकालने से पहले एक बार इसको फोर से मल्टीप्लाई कर देना सारे मैट्रिक्स को, फिर determinant निकालना। दूसरी तरफ determinant निकालने के बाद आंसर को सिक्सटी फोर से मल्टीप्लाई कर देना। ठीक है बेटा, इसके साथ ही आपकी बेटा ये एक्सरसाइज डन होती है fourth E A. Fourth B जो आपकी एक्सरसाइज है बेटा वो ध्यान से समझना, कोई वीडियो उसकी स्किप मत करना बेटा, क्योंकि अगर वो ऊपर से गई तो उसके सम नहीं होंगे। उसकी एक एक वीडियो आपको ध्यान से देखनी पड़ेगी बेटा। Fourth B is the most important exercise बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है। उसमें से पेपर में एक क्वेश्चन आना ही आना है, जितने मर्जी पुराने क्वेश्चन पेपर उठाओ बेटा, उसमें एक क्वेश्चन तो उस एक्सरसाइज का पड़ा ही पड़ा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उम्मीद कर रही हूँ कि आप साथ साथ में वर्क कर रहे हो, छोड़ना मत। अगर आपने यहाँ पे बेटा ढील बरत दी तो याद रखना आपका कंसेप्ट दोबारा क्लियर नहीं हो पाएगा। साथ साथ में चलते जाओ, जैसे जैसे मैं करवा रही हूँ, कोई ज़्यादा कंसेप्ट मैं नहीं ले रही, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा कंसेप्ट हर एक वीडियो में समझा रही हूँ ताकि आपकी समझ से परे ना जाए। ठीक है, ओके बेटा, thank you.